नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत करते हैं आपके अपने शिक्षा जगत यूट्यूब चैनल Rockinginformation पर, जो नए पैटर्न पर आधारित क्वेश्चन होते हैं, 2020 के पैटर्न पर क्वेश्चन होते हैं। बात करेंगे वस्तुनिष्ठ प्रश्न के परसेंटेज यानी कि प्रतिशत का चैप्टर चल रहा है। पिछले वीडियो में हमने 10 क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण डिस्कस किए थे, आपको आई बटन में वो 10 क्वेश्चन मिल जाएगा पिछले पार्ट का वीडियो। अब बात करते हैं 10 क्वेश्चन के आगे, ठीक है। आज हम प्रतिशत का चैप्टर क्लियर कर देंगे, ठीक है। इसके बाद कल नया चैप्टर आपके लिए आएगा। कल हमने 10 क्वेश्चन कर लिए थे, आज हम ग्यारहवां क्वेश्चन देखेंगे। ग्यारहवां क्वेश्चन आपका यह है कि जीरो दशम दशम पॉइंट दशमलव जीरो पाँच जो है बराबर प्रतिशत की कितने प्रतिशत के बराबर है, यानी कि दशमलव जीरो पाँच बराबर क्वेश्चन मार्क प्रतिशत दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको कैसे निकालेंगे, बहुत ही सिंपल सा तरीका आपको बताएंगे। जीरो दशमलव जीरो पाँच को हम कैसे लिख सकते हैं, ठीक है। जो आपका ये दशमलव जीरो पाँच है, क्या हम इसको पाँच बटे हंड्रेड लिख सकते हैं? आप बोलेंगे सर कैसे लिख सकते हैं? भैया दशमलव के बाद कितने अंक आ रहे हैं, देखिए जरा बताएंगे, दो अंक हैं। तो भैया जब दशमलव के बाद दो अंक है, हमें दशमलव हटा देना है तो पाँच बटे कितने जीरो लग जाएंगे, दो जीरो बटे में हंड्रेड हो जाएगा। अगर यहीं पर एक और जीरो होता, दशमलव के बाद जितनी संख्याएं होंगी उतने बटे में आपको जीरो बढ़ते जाएंगे, वो आपका दशमलव हट जाएगा। अब संख्या आ गई आपकी पाँच बटे हंड्रेड आ गई, पाँच बटे हंड्रेड आ गई, लेकिन सॉरी यहाँ पे पाँच बटे में हंड्रेड होगा, ठीक है, यहाँ पे बटे में हंड्रेड होगा आपका। और पूछ रहा कि हमें प्रतिशत में निकालना है, तो प्रतिशत में निकालने के लिए मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे, हंड्रेड हंड्रेड कर जाएगा, बचेगा आपका पाँच, पाँच प्रतिशत आपका इसका आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है, ऐसे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, तो ध्यानपूर्वक देखिएगा आप लोग। बाईस दशमलव पाँच प्रतिशत बराबर है, यानी कि जो आपका बाईस दशमलव पाँच प्रतिशत दिया है किसके बराबर है, तो बहुत ही सिंपल से इसका सोल्यूशन मैं आप लोगों को बताऊंगा। बाईस दशमलव पाँच है, ठीक है, प्रतिशत है तो बटे में हम हंड्रेड कर लेंगे, क्योंकि प्रतिशत हमें हटाना है, प्रतिशत लाना होता है तो मल्टीप्लाई करते हैं, प्रतिशत हटाना हो तो बटे में हंड्रेड करते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। बटे में हंड्रेड कर लेंगे तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, देखिएगा दशमलव के बाद एक अंक है, बटे में हो गया तो दो अंक बाद और चला जाएगा, यानी दस दशमलव कितना हो गया, बटे में हंड्रेड है तो यहाँ पर आपका दशमलव आ जाएगा, ठीक है। जो यहाँ पर तो दो अंक और यहाँ पे पिछल जाएगा, ठीक है, आगे आ जाएगा दशमलव, क्योंकि बटे में आपका हंड्रेड दिया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, दशमलव टू टू फाइव। अब देखिए किस ऑप्शन में दिया दशमलव टू टू फाइव, तो देखेंगे आप सी ऑप्शन में दिया हुआ है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन यहाँ पे है कि पृथ्वी में बाईस सौ पचास भागों में से पाँच भाग गंधक हैं, पृथ्वी में गंधक कितने प्रतिशत हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि पृथ्वी में जो है आपका बाईस पचास भागों में से पाँच भाग जो है गंधक है, और पृथ्वी में गंधक कितने प्रतिशत है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखिए लॉजिकल क्वेश्चन है, आइए इसका सोल्यूशन देखते हैं। देखिए टोटल पृथ्वी में कितने भाग में है? बाईस सौ पचास भाग हैं, जिसमें से पाँच भाग आपके गंधक है, ठीक है। तो पाँच बटे हम कितना कर लेंगे, बाईस बचे पचास कर लेंगे, क्योंकि आपके पृथ्वी में टोटल भाग कितने बाईस सौ पचास, जिसमें आपके पाँच गंधक है। हमें निकालना है प्रतिशत में, तो मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। अब आप इसका सोल्यूशन निकाल लीजिए, ये आपका प्रतिशत में आ गया, ये आपका प्रतिशत में आंसर आ जाएगा। तो पहले बात तो एक जीरो से जीरो कट जाएगा आपका, ठीक है। दो सौ पच्चीस है, पाँच से काट देंगे, पाँच एकम पाँच, दो सौ पच्चीस को पाँच से काटेंगे तो पाँच चौको बीस और आपका पचम पच्चीस पैंतालीस बचेगा, ठीक है। यानी कि आपका बचा कितना, दस बटे पैंतालीस बचा, ठीक है। यहाँ पर कितना, दस बटे पैंतालीस बचा। इसको भी आप किसने पाँच से काट सकते हैं, पाँच दूनी दस, पाँच नौ पैंतालीस, यानी कि आंसर क्या आ गया, दो बटे नौ प्रतिशत। जिसको भी ना समझ में आओ कमेंट बॉक्स कर दीजिएगा, ऑप्शन बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। पीडीएफ फाइल आने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, आपको पीडीएफ फाइल भी मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन यहाँ पे मिश्र भिन्न में दिया है कि तीन सही चार बटे सात का तिरसठ प्रतिशत बराबर है। क्या दिया है, तीन सही चार बटे सात का तिरसठ प्रतिशत बराबर है, किसके बराबर है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। पहली बात तो यह कि मिश्र भिन्न जो दिया है इसको हम सामान्य या साधारण भिन्न में बदलेंगे। कैसे बदलते हैं, सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस और प्लस चार कर देंगे, इक्कीस चार कितना होगा, पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस बटे सात, यानी पच्चीस बटे सात आ गया, साधारण भिन्न आ गया आपका ये, ठीक है। सामान्य भिन्न में इसको कन्वर्ट कर लेंगे। इसका तिरसठ प्रतिशत पूछ रहा है तो मल्टीप्लाई क्या करेंगे, इसका तिरसठ प्रतिशत है तो तिरसठ बटे हंड्रेड कर देंगे। इसका जो सोल्यूशन आ जाएगा वो आपका आंसर होगा। इसको जब आप लोग सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा टू पॉइंट टू फाइव, ठीक है। इसको सॉल्व कर लीजिए, टू पॉइंट टू फाइव आ जाएगा, यानी कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके लिए, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ऐसे क्वेश्चन आपके आते ही आते हैं। जैसे यहाँ पे दिया गया है कि दो क्विंटल जो है आपका दो दशमलव पाँच किलोग्राम का कितने प्रतिशत होगा। दो क्विंटल यानी कुछ भी यहाँ पे वजन से रिलेटेड दिया गया है, जो दो दशमलव पाँच किलोग्राम का कितने प्रतिशत कहलाएगा, कितने गुना कहलाएगा। प्रतिशत मतलब क्या होता है, कितने गुना, ठीक है। तो चलिए इसका भी सोल्यूशन बहुत ही सिंपल तरीके से देखेंगे। दो क्विंटल मतलब देखिए कितने किलोग्राम होता है। देखिए एक क्विंटल होता है सौ किलोग्राम के बराबर होता है, ठीक है। सौ किलोग्राम के बराबर एक क्विंटल होता है। दो क्विंटल कितना हो जाएगा, दो सौ किलोग्राम के बराबर, ठीक है। दो सौ किलोग्राम बराबर दो क्विंटल होगा। अब बटे में कितना करेंगे, कि, किसका निकालना है, दो दशमलव पाँच का निकालना है, तो दो दशमलव पाँच नीचे कर देंगे।
कितने में, दो क्विंटल में, यानी 200 केजी में, ठीक है, आपको कितने का निकालना है, 2.5 केजी का निकालना है, तो बटे में कर देंगे और आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे, जो आपका आंसर आएगा वो आपका प्रतिशत में निकल के आ जाएगा। ठीक है, समझ गए होंगे। अब इसका आपका सोल्यूशन निकालेंगे तो आंसर आ जाएगा 8000 प्रतिशत आएगा। ठीक है, सोल्यूशन गुणा भाग कर सकते हैं। ठीक है, गुणा भाग में कहीं भी प्रॉब्लम हो तो मैं वर्ग तीन आपको मैथ क्लासेस मिल जाएगी प्लेलिस्ट में, उसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा। मैं बहुत ही बेसिक्स पे वहाँ पे मैथमेटिक्स आपको पढ़ाया हूँ। ठीक है, बताया गया बहुत ही अच्छे तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, इकसठ सौ चवालीस का दो प्रतिशत बराबर दो दशमलव पाँच गुणे दो सौ पैंतालीस दशमलव सात छः दिया हुआ है। क्या दिया है, इकसठ सौ चवालीस का दो प्रतिशत, यहाँ पे दो दिया गया है ध्यानपूर्वक, ठीक है, दो प्रतिशत बराबर दो दशमलव पाँच गुणे दो सौ पैंतालीस दशमलव सात छः दिया गया है। ठीक है, यहाँ जो आपका दो नहीं सॉरी क्वेश्चन मार्क दिया गया है, ठीक है, कंफ्यूजन में न, मत रहिएगा। ये आपका जो दिया गया है ये क्वेश्चन मार्क दिया है, यानी कि इसकी हमें क्या वैल्यू निकालना है। इकसठ सौ चवालीस का क्वेश्चन मार्क, इसका हमें वैल्यू निकालना है। ठीक है, इसकी वैल्यू निकालना है। तो आइए इसका सोल्यूशन बहुत ही आसान तरीके से बताएंगे। ठीक है, मान लेना इसका एक्स प्रतिशत, क्या मानना है आपको, एक्स प्रतिशत मान लेना इसको। ठीक है, मैंने काफ़ी वीडियो ऐसे बताए हैं आपको कि एक्स प्रतिशत मान के आप निकाल सकते हैं। ऐसे अगर क्वेश्चन आ गए उसकी जगह एक्स रख दीजिए, पूरा सोल्यूशन निकाल लीजिए, आपका राइट टू राइट आंसर आएगा। ठीक है, मान लीजिए इसका एक्स मान लिया तो अब क्या आएगा, अगर आपने एक्स मान लिया हो तो फिर देखिए इसका आंसर क्या आने वाला है, क्या आएगा, एक सौ चवालीस लिखेंगे। सर्वप्रथम बात तो ये है मल्टीप्लाई एक्स का प्रतिशत हो जाएगा, यानी कि एक्स बटे हंड्रेड हो जाएगा आपका। ठीक है, ठीक है, इसके बराबर अब इस वाली संख्या को लिखेंगे। अब यहाँ पर दो दशमलव पाँच लिखा है तो ज्यों कहते हो इसको लिख देंगे दो दशमलव पाँच गुणे दो सौ पैंतालीस दशमलव सात छः, ज्यों कहते हो आप इसको लिख लेंगे। ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना है, एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। एक्स वैल्यू कैसे निकालेंगे, एक्स की वैल्यू जिसके इसको क्या है दोनों तरफ का पक्षांतर करेंगे आप लोग। ठीक है, जब पक्षांतरण कर लेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा। कैसे, देखिए इसका पक्षांतरण करके क्या वैल्यू आएगी। देखिए आप पेन कागज़ लेके जरूर बैठा करें तभी अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, जब आप पक्षांतरण करेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो दशमलव पाँच गुणे दो सौ पैंतालीस दशमलव सात छः गुणे हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर हंड्रेड है, बटे में कर लेंगे, कितना करेंगे इकसठ चवालीस, इतना आपका आंसर आ जाएगा। जब आप इसका सोल्यूशन निकालेंगे तो एक्स वैल्यू आपकी टेन आ जाएगी, जो किस ऑप्शन में दिया, डी ऑप्शन में दिया, तो डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला प्रश्न यह है आपका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि 80 का 30 प्रतिशत बटे में कितना होगा, बराबर 24 दिया है, लेकिन ये आपका यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, इसका हमें वैल्यू निकालना है। जहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया उसको आपको एक्स मान लेना है। यहाँ पर कह रहा 80 का 30 प्रतिशत, ठीक है, 80 का 30 प्रतिशत कह रहा, तो क्या करेंगे आप लोग, ठीक है, बहुत सी सिंपल सी बात है, 80 का जब 30 प्रतिशत करेंगे तो क्या करेंगे आप लोग, 80 कर लेंगे, गुणे तीस प्रतिशत का दिया है तो तीस बटे हंड्रेड कर लेंगे, यानी हंड्रेड में से तीस दिया है ना, प्रतिशत यही होता है। देखिए किसी भी संख्या का मान लीजिए कोई भी दो प्रतिशत हो ना तो दो बटे हंड्रेड होगा, हंड्रेड में जितनी संख्या हो प्रतिशत में कहलाती है, ठीक है। आप लोग I hope आपने समझ लिया होगा, ये इतना आ गया आपका आंसर, ठीक है। इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे क्या दिया, बराबर में चौबीस दिया है, तो यहाँ पर आप लोग क्या करेंगे, बराबर चौबीस कर लेंगे, ठीक है। और इसके बटे में आपका एक्स दिया हुआ है, जहाँ क्वेश्चन मार्क वहाँ एक्स मान लेना है, ठीक है। अब, अब आपने इतना कर लिया होगा। अब देखिए कैसा इसको सोल्यूशन निकालते हैं, बहुत ही सिंपल तरीका है इसको सॉल्व करने के लिए। अब इसको सॉल्व करेंगे, x बराबर क्या आ जाएगा, x बराबर जैसे आप इसको पक्षांतर करेंगे तो वैल्यू इसकी आ जाएगी कितनी, अस्सी आ जाएगी, ठीक है, गुणे तीस बटे कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। फिर मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा, एक बटे चौबीस आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे चौबीस लिख लेंगे। अब बोलेंगे कैसे आ गया भैया, जो आपका ये x है ना, x चला जाएगा कहाँ, ऊपर चला जाएगा, ठीक है ना, x के कहाँ चला जाएगा, यहाँ पे आपका 24 के साथ यहाँ पे क्या हो जाएगा, मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ठीक है, 24x हो जाएगा, ठीक है। जब आपका 24x हो जाएगा तो जब x का बराबर लिखेंगे तो 24 आपका बटे में आ जाएगा, तो एक बटे चौबीस आपके मल्टीप्लिकेशन में आ गया ना। देखिए क्या आता है, x जब आप इस तरह करेंगे ना तो क्या आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा गुणे तीस बसे सौ आ जाएगा। देखिए ध्यानपूर्वक समझिएगा, बहुत ही अच्छे तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ। इतना आ गया, यानी कि ये चौबीस लिखा हुआ है, ठीक है। जब आप इसका सोल्यूशन करेंगे, एक जीरो एक जीरो कट गया, ठीक है, आठ कितना, आठ त्रिक चौबीस होता है, ठीक है, आठ त्रिक चौबीस हो गया, तीन से तीन गया, बचा भैया क्या, एक सिंगल। इतना सॉल्व करने के बाद हमारा आंसर आ गया एक, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा, यानी निकला पहाड़, ठीक है, क्या खोदा पहाड़ निकली चुईया, ठीक है। तो सही वक्त पर यहाँ पे कहावतें काम आ जाती हैं हमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अब ये देखिए रूट के अंदर दिया हो तो कैसे प्रतिशत में, प्रतिशत से रिलेटेड कितने भी कैटेगरी के क्वेश्चन हो, सभी कैटेगरी क्वेश्चन यहाँ पे अवेलेबल है आपके लिए। एग्जाम में एक भी प्रश्न आपका नहीं छूट के जाने वाला है मैथमेटिक्स में, ठीक है। तीस में तीस लेकर ही आएंगे आप लोग, मेहनत करिए अच्छे तरीके से। क्वेश्चन है कि रूट के अंदर 80 का 7.2 प्रतिशत बराबर क्या होगा। अब देखिए रूट के अंदर दिया हुआ है तो ध्यानपूर्वक इसको सॉल्व करना चाहिए आप लोगों को। रूट के अंदर दिया तो चलिए हम भी रूट बना लेते हैं एक छोटा सा। रूट दिया है ना, तो देखिए 80 का क्या दिया है आप लोग का, 7.2 प्रतिशत दिया है, प्रतिशत में दिया तो सात बटे सात दशमलव दो बटे हंड्रेड कर लेंगे, सिंपल सी बात है, ठीक है। इसके बराबर क्या आ जाएगा, फिर हम क्या यहाँ पे रूट लगाएंगे, ठीक है, अस्सी गुणे सात दशमलव दो बटे हंड्रेड है। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, पाँच सौ छिहत्तर बटे करेंगे हंड्रेड आ जाएगा, पाँच सौ छिहत्तर बटे हंड्रेड आएगा इसका मल्टीप्लिकेशन करने के बाद, इतना आ गया, ठीक है। पाँच सौ छिहत्तर बटे हंड्रेड, पाँच सौ छिहत्तर किसका, किस संख्या का वर्ग है, तो आप लोग देखेंगे पाँच सौ छिहत्तर जो है चौबीस का वर्ग है, ठीक है, यानी कि पाँच सौ छिहत्तर का वर्गमूल कितना होता है, चौबीस होता है, और हंड्रेड का वर्गमूल कितना होता है, टेन होता है। चौबीस बटे दस आ गया। चौबीस बटे दस को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, दो दशमलव चार लिख सकते हैं। आप लोग बोलेंगे बिल्कुल सर आप लिख सकते हैं। तो देखिए कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन दिया है, ठीक है, आसान तरीके से आपको समझाऊंगा कि यदि x का चालीस प्रतिशत हो, का चालीस प्रतिशत, अब देखिए आ गया ना डबल वाली बात, x का चालीस प्रतिशत का चालीस प्रतिशत बराबर चालीस हो तो x की वैल्यू निकालना है यहाँ पर। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा इसको इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। आप लोग आप ठीक है, आप लोग वीडियो इन तक देखिए और पेन कागज लेके बहुत ही अच्छे तरीके से इस क्वेश्चन को समझिएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एक्स का चालीस प्रतिशत, तो देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे सॉल्व करेंगे। एक्स का चालीस प्रतिशत यानी कि एक्स मल्टीप्लाई चालीस बटे हंड्रेड कर लेंगे आप लोग, ठीक है। इसके बाद कह रहा है इसका चालीस प्रतिशत, इसका चालीस प्रतिशत तो क्या करेंगे, चालीस बटे हंड्रेड एक बार और कर लेंगे, क्योंकि आपके क्वेश्चन में एक बार और दिया गया है तो एक बार और कर लेंगे, ठीक है। बराबर क्या दिया है, बराबर आपके चालीस दिया है, तो आपको यहाँ पर x की वैल्यू निकालना है। चलिए बहुत ही सिंपल सी भाषा में बात हो गई। तो आप लोगों को देखिए बहुत ही अच्छा यहाँ पे आंसर आ गया होगा। अब आप समझ गए होंगे कि x की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, समझ गए हैं ना। अब देख देखिए इसके बाद क्या आएगा आपका, जब दोनों को सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, छः सौ पच्चीस बटे हंड्रेड का गुणा हंड्रेड से करेंगे तो कितना आ जाएगा, दस हज़ार आ जाएगा, ठीक है। जब आप दस हज़ार कितने चार अंक दिए तो चार अंक बाद हमें दशमलव लगा देने, कितना हो गया, एक दो तीन, चार अंक दिया है ना, तो एक जीरो और बढ़ा लेंगे, आपके हो गए चार अंक, यहाँ पे दशमलव आ जाएगा, यानी कि आंसर कितना आ गया, दशमलव जीरो छः दो पाँच। अब देखिए किस ऑप्शन में दिया, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो अब आप लोग ये बताइए कि वीडियो कैसा लगा हो, लाइक कर दीजिएगा आप पसंद आया हो, और सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिएगा। सबका साथ सबका विकास, हमारा सपना, शिक्षा को अपना। और इसका आगे आने वाले चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, बेसिक्स एकदम से बताएंगे, पूरा मैथ्स का सिलेबस आप लोगों को बताएंगे। तो वीडियो में बने रहिए, चैनल में बने रहिए और चैनल को आज ही ज्वाइन कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस प्रेस कर लीजिएगा। साथ ही साथ आपको बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पे वीडियो मिलने वाले हैं, चाहे ईवीएस की बात करूँ, चाहे मैथमेटिक्स की बात करूँ, चाहे पेडागॉजी की बात करूँ, चाहे इन्वायरमेंट की बात करूँ, चाहे बाल विकास पेडागॉजी की बात करूँ, सभी को आपको प्रैक्टिस सेट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे इसी चैनल पर, जो अपडेट चैनल है। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट पर। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम।